दीरादी दोस्तों कानपूर में धिरिन स्वामी की कथा होने वाली थी 17 अपरेल से 21 अपर तक उसको पिशासन ने सकित कर दिया है कोई वीडियो डाल रहा है कोई कह रहा है नहीं है तो इसकी सही जानकारी खुद पंडित धिरिन स्वास्थ्री ने दी है और कानपूर के डीम दी है और मोहाल सही रहे रहाद में जो हत्या कानपूर उसकी काराण सकित की गई है तो आप खुद यी डीम के मूझ से सुन लिए ऐसा खुद कानपूर के डीम ने बतलाया है अब सभी अफगत हैं कि दिनाग 17 से 21 एपृल तक जंपत कानपूर दिहाथ में श्री बागेशपर जी महराज का एक कारेकरम प्रसावित किया गया था परंतु वर्तमान में प्रदेश में जो लौइन ओडर सिच्वेशन है उसके दृष्टिकत वर्तमान परिपेश को देखते हुए ये कारेकरम स्थगित किया गया है इस संदर में कोई भी अन्य विडियो या बयान पर भरोसा मत करिये ब्रामक बाते मत फेलाएं वर्तमान में कारेकरम स्थगित है धन्यवाद स्री सिताराम भर्वान कीज़े बागे सुद्धाम कीज़े सुन्यासी वाबा कीज़े विश्व का कल्याण हो वर्तमान समय की परिस्थतिया देखते हुए उत्तर प्रदेश में जो वर्तमान में इस्थति निर्मित हुई है तो प्रतेक व्यासपीट का और आचारी का कि समुचिब शुकल्यान की हित्किन में सोचना हुआ विचार कना चाले। इसी भाबों को प्रमुकता देते हुए वहां की सरकार वहां के निवासी रहने वाले लोग जिससे किसी भी प्रकार की धार्मिक सद्भावना ना भीळे। किसी भी प्रकार से किसी की हिदय को ठेस ना पहुंचे तो 17 अप्रेल से 21 प्रेल तक पाँच दिपसिय होने वाली स्री हनमंत कथा को वहां की जो चुकि हमने भारतिय सम्मिधान को श्रीकार किया है और हमारे बुर्भजों श्रीकार किया है तो उसका निर्वाहन करना पर तेक भारतिय नागरिक का मौलिक अधिकार है इसलिए 144 धारा वहां लागू है तो हमें लगता है ऐसी परिस्तती में राष्ट हित के लिए और प्रदेश के उत्थान और हित के लिए कथा को आगामी समय तक के लिए तारीक आगे बढ़ानी चाहिए इसलिए 17 तारीक से होने वा समय जबहनमान जी बेरना देंगे उसी अनुकूल परिस्तती में आकरके पुनाह समूचे उत्तर प्रदेश को राम में बनाने के लिए और हिंदू राष्ट की परिकल्पना के साथ हम पुनाह आएंगे और आप सभी भी ऐसे माहौ में सबके हित की देखते हुए ताकि किसी का भी हर्दय बदियर ना हो ऐसे कारिये करें जिससे विश्वका कल्याण हो और समाज का होगा है